कि आज विडियो में बात करेंगे क्लास टल्थ के लिए सामान हंदी के एक टॉपिक है अलंकार तो चलिए शुरू करते हैं अलंकार यह मैंने हैं रेटन किया इसका मैंने टाइब नहीं गया तो यह थोड़ी इसमें राइटिंग गला थे लेकिन बोलूगा तो आप उससे इस प्रकार और तिब बिना आप हुसनों के अच्छी नहीं लगते हैं उसी तरह जो कविताएं हैं पंग्तियां हैं उन्हें जब तक अलंकार नहीं तो तब तक वह अच्छी नहीं लगते हैं इसलिए अलंकार कविताओं के पंग्तियों के आप हुसन होते हैं कविताओं की बिस्रंगार होते हैं इन्हीं को हंकाते हैं अलंग का लगता है अलंगिकाते हैं में होता है ता शर्णगार हता है इसक आसा अरथ सब्रक। को होगे अर्थ की कार्ड होता है वो होता है अर्थ अलंकार चलिए और डिटेल्स में जानते हैं कि काइंस को इनकी प्रिकार को जानते हैं तो हमें यहाँ पर समझ जाएंगी क्या है सबसे पहले सबसे पहले हमारा सब्दालंकार के पिकार ये मेन बहुत सोटमय विधमें बनाई जिसमें आपको इनका परवासा याद गरने में दिक्कत ना हो तो सबसे पहले सब्दा लंकार का पहला काएंड अनुपरास लंकार कोई बेंजन बार बार आए मनलब जैसे यहाँ पर यह है रगो पती रागो राजा राम रा आ रहा पिर इसमें भी रा रहा इसमें भी रा रहा इसमें भी रा रहा रहा तो यहाँ पर कौन सा लंकार है यहाँ पर है सब्दा लंकार का अनुप्रास लंकार क्योंकि यहाँ पर रारा सब्द आरा जैसी की एक और सेंटेंस है कल लुके काने कालपी से कलाई कारा कटो रख करे किया तो इसमें विका का आ रहा तो यहाँ पी एक अनुप्रास लंकार है पहला पहले अक्षार वहाई बार पर रिपीट कर रहा ही कि या फिर अन्तवा लास्ट crunchy रिपीट करता है पहला वाला लिपीट करता है तो आपको अगर आपके एक्जाम में आ है तो यहाँ पर लिएक देना है सब्धत अनुप्रास लंकार सब्दा लंकार का एक पिरकार है और इसमें किसी बेंजन की आबरति बार बार हो वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है उधारन के तौर पर रगोपती रागो राजा राम और फिर वहां पर लिख देना इस explanation तो वहां पर लिख देना इनमें आए प्रियुक्त हुए सभी सब्दों में सुरू सुरू में रहा है तो आपका ये प्रॉपर एक डेफिनेशन हो जाएगा ये इसमें आपका छेलान साथ हो जाएगा और आपके नंबर स्क्यूर हो जाएगा फिर इसी तरह आ ही यह कंतलब होता है देला युग में फिर एक अधिक बार आई वहर यर्थ अलग हो ऐसके एक प्रिकार सब्सक्राइब दू बार दू बार से अधिक बार आए और हर वार उसका अर्थ अलग हूँ वहाँ पर होता है यमा कलंकार जो नहीं कि सब्दारांगा का मुथ यह जैसे एक यहां पर इस गटने का आर्थ पहली बार पर्योग तूए गटने गटा का आर्थ है बादल दूसरी बार प्रिश्च गटना दूसरा में दो सजना के लिए अब सजना के लिए आप समझ गए होंगे अब तीसरा है सलंकार सब्द एक बार प्रयोग हो हर बार अर्थ अलग अलग हो को गटिए बिरस बार अर्थ अलग हो यहां पर बिरस बार अर्थ दो हैं बिरसब बिरसब मतलब है बैल और अनुजा मतलब छोटी वे हैं अनुजमाने छोटा भाई होता है, अनुजमाने छोटी विहन, मनलब की गाए, यहाँ पर इसका मतलब क्या है, गाए, और यहाँ पर बिरस भानुजा का दूसरा मतलब क्या है, कि बिरस भानुजा, बिरस भानुजा, और यह एक दूसरा सब्द आया है, अहल्दर, इस हल्दर का मतलब है एक काल दर का मतलब है बलराम और एक हलदर का मतलब है हल को धारण करने वाला मतलब की बैल चलिए अब चलते हैं अर्थालंकार सब्दालंकार तो समाप्त हो गया जो ही बहुत छोटा टॉपक है चलिए अर्थालंकार में हम आ चुके हैं अर्थालंकार अर्थालंकार के परकार मतलब अर्थ के कारण जो अलंकार होता हुआ उसे अर्थालंकार कहते हैं और उपमा लंकार उसका पहला परकार मतलब इसके काफी परकार हैं हम देखेंगे सभी को लांसे और ये सुरू के तीन है काफ्य इंपोर्टेंट है उपमा रूपक और बीच्छा चलिये तो उपमा को देखते हैं तुलना करना जब किसी व्यक्ति की तुलना कि दूसरी व्यक्ति व्यक्ति अबस्तू से की जाए जैसे कि एक्जाम पले हरी पद गूमल कमल से अपको अगर एक्जाम में आई तो आपको लिखना है अर्थालंकार का एक रिए और इसमें जब किसी एक व्यक्ति की तुर्णार की दूसरी व्यक्ति वस्तों सिकी जाए वहां अलंकार होता है उधारन के तौर पर यह लिख देन यहां आपको नंबर मिल जाएंगे तो हरिप्द कूमल कमल से मनला हरी पद बहगवान के पैर कूमल कोमल में समलायम कमल कमल मिस जानते हो आप से मनलब की आपके हरी पद भगवान के चैणों की तुलना कमल से कर दिए कि है हरी आपके पाद कमल की तरह हैं तो ठीक है इतना आपको पूंज में आ गया तुलना कर दी आ पर और हरी मन्हाइक पदर किस पी जिसके लिए उपमा की विवस्ता की जाए आर्रेंजिमेंट की जाए अपमा इसी सब्सक्राइब विवस्ता की पूरी तो यह हो गया उपमे फिर उपमान जिससे उपमा दिजाया मिरन लब की जिससे मधियाए जैसे हाँ पर कमल से मधी गई तो यह वी कोमल है कमन रॉस हैं सम्समान सुन यह सब क्या है बाचक सब्द है तो आप इसका लिए ने कि हाँ पर हरी के भगवान के पदों की वो क्या कहता है कि अपल मां यहां से कमल से की गई है तो आपका इतने में हो जाएगा अगलर शलता है रूपक जहां उप में उपमान का भेद रहत आरोप अब इसका मतलब चलो यहां पर हम समझेंगे इसमें चरण कमल बंदों हरी दाई चरण कमल मनलब की कमल की तरह चरण भगवान मनलब हरी के चरण जो कमल की तरह हैं उनकी में बंदना करता हूं इसका मतलब आप इसमें उपमा में इसमें थोड़ा डिफ्रेंस नहीं पता कर पाएंगे लेकर अब आप डिफ्रेंस करना सीख जाएंगे यहां से कि यहां पर उससे तुलना की गई थी वहां पर उपमा में यहां पर तुलना की गई थी लेकिन यहां पर तुलना नहीं की चेहरणा को अहां पर जो मतलब ये बाक कहता है उसने चेहरणा को एकदम कमला ही माल लिया है मैं मतलब जैसे कह दूँ कि आपका चेहरा चांद सा है तो ये हो गया क्या उपमालंकार और अगर कह दूँ कि आपका चेहरा बिलकुल चांद ही है तो यहां पर हो जाएगा रूप रूप कलंकार चरण कमल एकदम चरण की तरह कमल मतलब चरण ही कमल है और इसका यह एक उधार उधित उधेगिरी मंच पर रगुबर वाल पतंग विगसे संसरूज सब है हरसे लोचन बरंक जहां पर धनस भंग हो रहा तब वहां पर उस मंच को उधित उधेगिरी मान लिया गया है और रगुबर को यहां पर बाल पतंग माल लिया गया है मतलब छोटा सूर बिकिसे संत सरोज सब और सभी संत हैं उनको सरोज माल लिया गया है कमल की तरह माल लिया गया है और हर से लोचन भ्रेंग को सभी की आँखों को सभी की लोचन को एक भ्रेंग की तरह माल लिया गया है यह है धनुस भंगे का सीन का है चलिए नेक्स पर चलते हैं उत्प्रेक्षा लंकार जहां पर उपमान के ना होने पर उपमे को ही उपमान मान लिया जाए आप प्रस्तुत को प्रस्तुत मान लिया जाए वहां उत्प्रेक्षा लंकार होता है कि ऐसा ओड़े पीथ पटू स्याम सलोने गात मनहू नील मनी सेल पर आतब पर्योपर भाद सुहत ओड़े पीथ पटू सुहत मरलब की सुहत ओड़े पीत पटू मरलब की स्री कर्षन जी एक पीला कपड़ा पहने हुए पीत अंबर पहरे हुए स्याम सलोने गात मनहु नील मनी सेल पर और ऐसे लग रहे हैं मानू की नील मनी सेल एक नील मनी परवत है वहां पर सुबह सुबह का पहला प्रकास गिर रहा है, वो उस इतने अच्छी चमक रहे हैं, मरलाब यहाँ पर मनहूं यह सब्द आया, यह इसका पहचान होता है, यह उत्वर एक चलंकार है, मरलाब मान लिया जाता है, इसा है, कल्प्ना की जाती है, कि माना ऐसा माना वैसा यहां पर यह सब्द आए तो आप समझ जाना कि यहां पर उत्पर एक्षा लंकार है मनो जनो मनहू मानो जाने हूं जानो आदी ये सब्द आएं तो आप समझ जाना कि उत्पर एक छालंकार है चली नेकर चलते हैं और यहां पर आब आगया दृष्टान्त अलंकार जहां दो सामान बाक्यों में या बिस्स बाक्यों में बिम्रिद्दी बिम्र का भाव हो दूसर अर्थ एक ही हो जैसे कि एक मियान में दो तलवारे कभी नहीं रह सकती है किसी और पर प्रेम नार्वियां पती का क्या सह सकती है एक मियान में दो तलवारे कभी नहीं रह सकती है इसी प्रकार एक पती के पास दो पत्लियां नहीं रह सकती है मनलब की भी दूसरी पतनी है वो उसका प्रेम अपने पती का प्रेम दूसरे नार्वियों पर नहीं से सकती है इसी से मिलती जिलती बात इस बाल इलान में कही गई है चलिए नियाक चलते हैं यह थोड़ी सुरुबात का सबसे ज्यादा थे तीन संद्य लंकार जहां किसी वस्तु की समानता अन वस्तु से दिखाई पढ़ने पर यह निश्चित नहों पाई कि यह वस्तु वही वस्तु है कोई अन है मतलब कि यहां पर एक कन्फूजन जैसा उत्पन होता है ऐसी पंक्ति होती है जहां पर कन्फूजन होता है कुछ समाझे में याता है कि कहना क्या चाहता जैसे कि यह नारी बीच सारी है कि सारी ही कि नारी है कि नारी ही कि सारी है अलब ये द्रवदिची रहा का एक पंक्ती है यहां पर किसी कभी ने लिखा है कि पता इंचलला नारी वीच सारी है कि सारी ही कि नारी ही कि नारी ही कि नारी ही कि सारी ही तो यहां पर हो जाएगा संधिया लंका उसके एक ओदारन भी है, इतने में आपको नमबर मिल जाएगा अतिसेयोक्ती जहां किसी बस्तु की इतनी अधिक प्रसंसा की जाए लोग मरे अधा का अतिक क्रमन हो जाए अलगी इतनी ज़्यादा प्रसंसा करना की लोग मरे याधा आप से भी पार हो जाए जैसे कि यह है जे जल चलाएं थलाएं कि नाहीं ताप नबूर बेका दिकाई यहां पर गोड़ों की बात की गई कि गोड़ा इतनी मरलब सी राम की बरात में जो बरात गए थे गोड़े वो इतनी तेज चल रहे हैं आपना बूर प्रेक काई उने का वहता देखें अब जीवन की कपी आसना कोई कंगुरिया की मुदे के अंगूठी एफ यहां पर सुरीर। है कि एफ यह कर गए है। सब्सक्राइब रोजेता हो तरह लगा है। कि अधसे मतलब्स घका अतिकर्वन हुआ हई। तो यहां पर हो जाएगा अधिसए योगति एलंकार। कि ब्रहांति मान अलंकार अब यहां पर एक है पता नहीं ब्रहांति हुई यह कुछ ही उप भिराम हो जाता है वहां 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 अलंकार होता है इसका अग्जामपल है मतलब है बिल समझे के प्रविसन मतलब गुसने लगा लगे उस सुन्ड में व्याल मतलब हाती के सुन्ड में सांप सांप ने सोचा कि यह बिल है मैं इसमें गुस जाओ और तालू कारी उंक बिराम लिए उठा उत्ताल वहां तीने भी सुचा कि यह काला गर्णा है मैं भी इसको एकदम जटी कि लूँ खींच लूँ तो उसने भी उसे उठा लिया खींच लिया तो यहां पर यह समाप्त होता एक और है साथ एक अन्वयलंकार है यह इतना इंपोर्टेंट नहीं है नहीं आते इसमें सुरू के आता है और आता है कि यह उत्पर एक चलंकार तो आपको इन तीनों को अच्छी तरह से पढ़ना है बस तो चलिए वीडियो कुंत करें